Hello and welcome back to let's learn with me. आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है the short sound of vowel A और इसमें हम देखेंगे कि वॉवल ए से हम किस तरीके से टू लेटर Words और थ्री लेटर Words बना सकते हैं और इसकी रीडिंग प्रैक्टिस करा सकते हैं और साथ में कुछ एक्टिविटी शीट्स भी देखेंगे बच्चों को प्रैक्टिस कराने के लिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये बच्चों की English reading इम्प्रूव करने के लिए। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और हेल्पफुल लगे तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
तो यहाँ पर है the short sound of vowel A. जैसे कि यहाँ पर है ए, ए के साथ में हमने टी को ब्लेंड किया है तो ये बन गया टू लेटर वर्ड और इसको हम प्रोनाउंस करेंगे ए टी एट। ए का साउंड होता है ए और टी का साउंड होता है ट, तो इसको हम एक साथ मिलाएंगे तो ये बन जाएगा ए ट एट। अब इस एट के साथ में हम दूसरे कॉन्सोनेंट लेटर्स को ऐड करके न्यू Words बना सकते हैं, जिसे कि हम कहते हैं सीवीसी Words या फिर थ्री लेटर Words. जैसे कि यहाँ पर बनाया गया है एट के साथ में ऐड किया है बी, तो ये बन गया ब एट बैट। ये बच्चों को पढ़ने में बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा क्योंकि उन्होंने एट टी एट पहले पढ़ लिया है। तो उसके साथ में बी ऐड करेंगे, बी का साउंड होता है ब और एट उन्होंने पढ़ा हुआ है तो ये इजीली ब्लेंड करके इसको पढ़ लेंगे इस वर्ड को, ब एट बैट। यहाँ पर पिक्चर भी ड्रॉ किया गया है ताकि बच्चों को समझने में आसानी हो। तो आप इस तरीके से पिक्चर्स ड्रॉ करके दे सकते हैं और बच्चों को Words की रीडिंग करा सकते हैं। तो ये हो गया बैट अ बैट। इसी तरीके से अगला यहाँ पर एट के साथ में सी को ब्लेंड किया गया है तो ये बन जाएगा क, सी का साउंड होता है क, क at cat, a cat. Next at के साथ में एफ को ऐड किया गया है तो ये बन जाएगा फैट, अ फैट। फिर यहाँ पर एट के साथ में ऐड किया गया है एच को, एच का साउंड होता है ह, तो इसके साथ में मिलकर हो जाएगा ह at hat, a hat. Next यहाँ पर एट के साथ में एम को ऐड कर दिया गया है तो ये बन जाएगा म एट मैट, अ मैट। फिर यहाँ पर एट के साथ में आर को ऐड किया गया है तो ये बन जाएगा र at rat, a rat. Next देखिए यहाँ पर लेटर ए के साथ में एन को ऐड किया गया है तो इसे हम प्रोनाउंस करेंगे ए एन एन। ए का साउंड होता है ए, एन का साउंड होता है न, तो ये दोनों जब ब्लेंड होंगे तो इनका साउंड हो जाएगा एन। अब इस एन के साथ में हम दूसरे कॉन्सोनेंट लेटर को ऐड करेंगे और थ्री लेटर Words बनाएंगे। जैसे कि यहाँ पर एन के साथ में सी ऐड किया गया है तो ये बन जाएगा, सी का साउंड होता है क, तो इसको हम पढ़ेंगे क एन can, a can. यहाँ पर बना हुआ पिक्चर। और इसी तरीके से यहाँ पर है एन के साथ में एफ को ऐड किया गया है तो ये हो गया एफ ए एन फ एन फैन, अ फैन। यहाँ पर एन के साथ में एम ऐड किया गया है तो ये बन गया म एन मैन, अ मैन। इसी तरीके से यहाँ पर वॉवल ए के साथ में लेटर पी को ऐड करके टू लेटर Blending की गई है और इसको हम प्रोनाउंस करेंगे ए प ऐप। अब इसके साथ में दूसरे कॉन्सोनेंट लेटर को ऐड करेंगे और थ्री लेटर Words बनाएंगे। जैसे कि यहाँ पर हमने सी को ऐड किया तो ये बन गया क ऐप कैप, अ कैप। ऐप के साथ में लेटर एम को ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा म ऐप मैप, अ मैप। ऐप के साथ में लेटर टी को ऐड कर देंगे तो ये बन जाएगा ट ऐप टैप, अ टैप। तो यहाँ पर देखिए वॉवल ए से रिलेटेड और भी Words यहाँ पर बनाए गए हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर एन बनाया था, एट बनाया था, आगे जो हमने पढ़ा कै एन कैन, फ एन फैन, म एन मैन, प एन पैन, व एन वैन। और यहाँ पर इसी तरीके से एट फैमिली वर्ड है, ब एट बैट, क एट कैट, ह एट हैट, म एट मैट, र एट रैट। अब इसी तरीके से यहाँ पर ऐप फैमिली वर्ड है, क ऐप कैप, ग ऐप गैप, ल ऐप लैप, म ऐप मैप, र ऐप रैप, ट ऐप टैप। यहाँ पर एग फैमिली वर्ड है, ए और जी को पहले ऐड करके उसका प्रोनाउंस करना सिखाएंगे, ए जी एग, और उसके बाद थ्री लेटर Words बनाए गए हैं। जैसे कि एग के साथ में बी जोड़ेंगे तो बन जाएगा ब एग बैग, ड एग डैग, ह एग हैग, ल एग लैग, र एग रैग, ट एग टैग। इसी तरीके से यहाँ पर वॉवल ए के साथ में एम को ऐड करेंगे तो बन जाएगा एम, और इसके साथ जब दूसरे कॉन्सोनेंट लेटर Words को ऐड करेंगे तो यहाँ पर थ्री लेटर Words बनाए गए हैं। जैसे कि एम के साथ में डी को ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा ड एम डैम, फ एम फैम, ज एम जैम, ल एम लैम। इसी तरीके से म एम मैम, स एम सैम। तो इस तरीके से आप बच्चों को रीडिंग प्रैक्टिस करा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर कुछ एक्टिविटी शीट्स हैं जिनसे कि आप बच्चों को थ्री लेटर Words की प्रैक्टिस करा सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पर है circle the correct word to the picture. यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दिए गए हैं एंड यहाँ पर कुछ Words लिखे हैं, तो पिक्चर्स को आइडेंटिफाई करना है एंड इनके करेक्ट वर्ड को यहाँ से फाइंड करके सर्कल करना है। जैसे कि फर्स्ट पिक्चर यहाँ पर है फैट, तो यहाँ देखेंगे Words लिखे हैं a hat, a fat, a rat. तो करेक्ट वर्ड हो जाएगा अ फैट। इसको सर्कल कर देंगे या फिर आप मैच करने के लिए भी दे सकते हैं। नेक्स्ट इज यहाँ पर बना हुआ बैट और यहाँ पर वर्ड है a cat, a mat, a bat. तो करेक्ट वर्ड हो जाएगा अ बैट, इसको सर्कल कर देंगे। नेक्स्ट यहाँ पर है एम है ये, तो यहाँ पर लिखा है a jam, a fan, a man. So correct word will be a jam, इसको सर्कल कर देंगे। यहाँ पर फैन है, करेक्ट वर्ड हो जाएगा अ फैन, इसे सर्कल करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर है रैट और करेक्ट वर्ड रैट है, तो इसको सर्कल कर देंगे। यहाँ पर है वैन, करेक्ट वर्ड हो जाएगा अ वैन, इसको सर्कल कर देंगे। इसी प्रकार से यहाँ पर कैट है, कैट वर्ड को फाइंड करके सर्कल करना है। यहाँ पर पेन बना हुआ है, तो यहाँ देखेंगे पेन कहाँ लिखा है, फाइंड करेंगे देन सर्कल करेंगे। यहाँ पर है टैप, तो टैप को फाइंड करके सर्कल करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर है हैट, तो देखेंगे हैट कहाँ पर लिखा है, उसे सर्कल करेंगे। बैग है यहाँ पर और यहाँ पर है पैड। तो इस तरीके से आप भी पिक्चर ड्रॉ करके दे सकते हैं और बच्चों को करेक्ट वर्ड फाइंड करके उन्हें सर्कल करने को या फिर मैच करने के लिए दे सकते हैं। नेक्स्ट एक्टिविटी है put in the missing letters. यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दिए गए हैं, इन्हें आइडेंटिफाई करना है एंड इनके नेम यहाँ पर लिखे हैं, तो इसमें जो मिसिंग लेटर्स हैं उनको फिल करना है और इनके नेम को कंप्लीट करना है। जैसे कि यहाँ पर बना हुआ है बैट और यहाँ लिखा है अ बी टी। बैट हम जब बोलते हैं तो बीच में जो साउंड आता है ए का आता है और ए साउंड होता है लेटर ए का, तो यहाँ पर फिल कर देंगे ए। इसी तरीके से यहाँ पर बना हुआ है मैन, इसी तरीके से यहाँ पर बना हुआ है बैग और इसके नीचे देखिए फिर यहाँ पर है हैट है, कैन है, फैन, यहाँ पर है कैप, मैट, वैन और ये जो सारे लेटर्स हैं ये मेरी बेटी ने फिल कर रखे हैं। इस तरीके से आप भी पिक्चर ड्रॉ करके बच्चों को मिसिंग लेटर फिल करने के लिए कह सकते हैं। चलिए देखते हैं अगली activity, put the right number in each box. अब यहाँ पर क्या है, कुछ पिक्चर्स ड्रॉ करके दी गई हैं। इन सभी पिक्चर्स के नेम यहाँ पर नीचे लिख के दिए गए हैं और यहाँ नंबर डला हुआ है, नंबर 1 2 3 4 5 6, इस तरीके से नंबर डला हुआ है। तो बच्चों को क्या करना है कि पिक्चर्स को आइडेंटिफाई करना है एंड इनके नेम को यहाँ से फाइंड करके करेक्ट नंबर जो है वो यहाँ बॉक्सेस में फिल कर देने हैं। जैसे कि पहले हमने देखा था यहाँ पर बना हुआ है टैप, ये जो पहली पिक्चर है यहाँ पर बना हुआ टैप, तो टैप यहाँ पर देखेंगे किस नंबर पर है। टैप यहाँ पर है फाइव नंबर पे, तो यहाँ पर जो है फाइव नंबर फिल कर दिया गया है। ये देखिए यहाँ पर फिल किया गया है और ये जो है पहला बच्चों को एग्जाम्पल के लिए दे दिया गया है। तो नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पर बना हुआ है रैट, तो हम रैट देखेंगे कहाँ पर है। रैट जो है नंबर वन पे लिखा हुआ है, तो हम इस बॉक्स में फिल करेंगे नंबर वन। इसी तरीके से यहाँ पर बना हुआ है वैन, तो वैन हम देखेंगे कौन से नंबर पर लिखा है। वैन यहाँ पर लिखा हुआ है नंबर नाइन पर, तो यहाँ पर हम फिल कर देंगे नंबर नाइन। इसी तरीके से यहाँ पर जितने भी पिक्चर्स बने हैं इन्हें आइडेंटिफाई करेंगे एंड इनके नेम को यहाँ पर नीचे ढूंढेंगे और देखेंगे कि कौन से नंबर पर लिखा हुआ है, वो नंबर यहाँ पर फिल कर देंगे। तो इससे बच्चों के रीडिंग की भी प्रैक्टिस हो जाएगी, पिक्चर आइडेंटिफाई हो जाएगा। बहुत ही हेल्पफुल एक्टिविटी शीट है ये, तो आप भी इस तरीके से बच्चों को प्रैक्टिस करा सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट एक्टिविटी यहाँ पर है look in the list given below for words that rhymes with each word given in the boxes. Write four words in each box. इस एक्टिविटी में क्या करना है, इस एक्टिविटी में बच्चों को राइमिंग Words फाइंड करना है और यहाँ पर लिखना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ Words दिए गए हैं और इनके लिए यहाँ पर कुछ Words ऊपर बॉक्स में दिए गए हैं, तो इन Words को रीड करना है और इनके राइमिंग Words ऊपर बॉक्स में से फाइंड करके यहाँ पर लिखना है। हर एक वर्ड के चार चार राइमिंग Words लिखने हैं। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पर है गैप, तो गैप का राइमिंग वर्ड हो जाएगा टैप, और इसके बाद कैप भी इसका राइमिंग वर्ड है। नेक्स्ट हो जाएगा लैप और यहाँ पर हो जाएगा मैप। तो इस तरीके से यहाँ पर वर्ड गैप के फोर राइमिंग वर्ड फाइंड करने हैं और लिखने हैं। और इसी तरीके से यहाँ पर है हैट, तो हैट का राइमिंग वर्ड हो जाएगा एट, रैट, सेट, बैट, यहाँ पर लिख देंगे। फिर यहाँ पर है कैन, कैन का राइमिंग वर्ड हो जाएगा मैन, रैन, फैन, वैन, यहाँ पर लिख देंगे। तो बहुत ही हेल्पफुल एक्टिविटी है ये, इस तरह की एक्टिविटी आप बच्चों को ज़रूर कराइए। इससे क्या होगा ना कि बच्चे बार-बार रीड करेंगे Words को फाइंड करने के लिए, तो उनकी रीडिंग प्रैक्टिस इंप्रूव होगी। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें कि हमने देखा the short sound of vowel A और इससे रिलेटेड हमने थ्री लेटर Words देखे और Activities देखी जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हैं। I hope आपको भी ये वीडियो बहुत हेल्पफुल लगी होगी। अगर हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ में। और अगर मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कीजिए, इससे मेरे सभी नए वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।